Hello traders, welcome to my channel. My name is Abhaypatil, back with a new video. और आज मैं आपको मेरे ट्रेड्स एक्सप्लेन करने वाला हूँ और बहुत सारी चीज़ें, बहुत इन्फॉर्मेटिव वीडियो है, तो प्लीज़ पूरा वीडियो ध्यान से देखना। फर्स्ट ऑफ ऑल हम जो है एक दिन पहले जो संडे को हमने एनालिसिस वीडियो डाला था वो देखते हैं, जिसमें मैंने अडानी जो पोर्ट्स है, ये पिछले वीक का स्टॉक है, पिछले वीक का स्विंग स्टॉक है, और मैंने कहा था 715 पे होल्ड करो, ठीक है, तो 715 को होल्ड करो।
ये मैं अभी भी आपको होल्ड करने कहूँगा क्योंकि
तो अभी ये चल रहा है 730 का इसने 32 का हाई लगा दिया है, और जो कि बहुत अच्छा है, 2% ऑलमोस्ट अप है। नेक्स्ट है अडानी ट्रांस ग्रीन लिमिटेड। आप बिलीव नहीं करोगे, अडानी ट्रांस ग्रीन लिमिटेड एक ही दिन में जो है हमारे सारे टारगेट हिट कर दिए एक दिन में। ये कल यहाँ पे क्लोज हुआ था, एंट्री करने के लिए 2500 से का लो लगाया था। यहाँ से अगर आज का टॉप देखेंगे 10%, 253 points, 10% in a single day इसने जो है मूव किया है। यहाँ पर आप देख सकते हो, जब मैंने अडानी ट्रांस ग्रीन लिमिटेड का एनालिसिस दिया था, ये देखो
लास्ट वीक इसने फिर अब जो है धीरे धीरे रैली दे सकता है। इसने भी ब्रेकआउट दिया है, 2550 क्रॉस करता है तो तुरंत 2700 तक का आपको इस वीक टारगेट मिल सकता है।
डेट देखो जुलाई 10,
सो अडानी ट्रांसग्रीन लिमिटेड आप बहुत अच्छा स्टॉक आपको स्विंग trading के लिए दिख रहा है।
ठीक है। और इसके बाद जो है LT टाटा पावर, अभी भी जो है टाटा पावर देखते हैं 220 अभी भी एंट्री के आसपास ही चल रहा है।
Tata power अच्छी है, टाटा को 1:2
और इसके बाद मैं LT के बारे में कहना चाहूँगा। LT मैंने कहा बहुत ऊपर है,
अभी एंटर मत करो, मैं अभी आपको देकर रख रहा हूँ,
मैंने कहा अभी एंटर मत करो,
थोड़ा nifty को रिट्रेसमेंट करने दो, थोड़ा नीचे आने दो,
थोड़ा नीचे आने दो, ठीक है। और LT जो है नीचे आ चुका है, ठीक है, आ रहा है और आ रहा है। तो इससे कन्विक्शन बोलते हैं, मैंने जिसमें आपको कॉन्फिडेंटली कहा वो सब रैली कर रहा है, जिसे मैंने कहा वेट करो वो नीचे आ रहा है, ठीक है। सो that's analysis, ठीक है। अब nifty के बारे में बात करते हैं। nifty जो मैंने कहा था, ठीक है, यहाँ पे मैंने ये रेंज बनाई थी, ठीक है, रेंज बनाई थी। और अगर मैं आपको ये रेंज दिखा दूँ nifty की, ठीक है, ये एवरीथिंग देखो, यहाँ से मैंने क्या किया, ये रेजिस्टेंस से नीचे गिरने वाला है। और यहाँ पे अगर मैं nifty का एनालिसिस आपको यहाँ पे बता दूँ, ठीक है, तो यहाँ पे ये खुद बताया था मैंने, और मैंने क्या कहा था कि ये रेजिस्टेंस से गिरेगा और अगर गैप डाउन खुलता है, ठीक है, ये लेवल बनाई मैंने, या तो रेजिस्टेंस से गिरेगा या फिर अब देखो नेक्स्ट प्रोजेक्शन जो मैंने बनाई थी यहाँ पे वेट, ठीक है, ये अगर सपोर्ट के नीचे खुलता है तो
ये खुलता है तुरंत यहाँ पे रजिस्टर जब आप तवा देखिए, अगर गैप डाउन खुलता है तो थोड़ा ट्रेंडिंग नीचे की तरफ देखने मिल सकता है, गैप अप खुलता है तो आप
नीचे की तरफ देखने मिल सकता है। तो मैं अभी एक्सप्लेन करता हूँ आपको। तो फर्स्ट ऑफ ऑल रीज़न बताता हूँ, और जो अभी जो है अप ट्रेंड हो गया उसका भी मैं आपको रीज़न बताने वाला हूँ, ठीक है। अप ट्रेंड नहीं बोल सकते, लेकिन ये जो मूव है इसका रीज़न बताता हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट है। और मैंने एग्जिट क्यों किया, मैंने यहाँ पे आप देख सकते हो, मैंने कहा था कि ये ट्रेड मैंने यहाँ पर दिया था, ठीक है, nifty का जो ट्रेड है आप देख सकते हो, मैंने मॉर्निंग में दिया था यहाँ पर trade idea 1:26 risk reward short Nifty, ठीक है। nifty यहाँ पे मैंने शॉर्ट करने बोला था और बहुत लोगों ने 1:2 1:3 मिला। तो कैसे मिला हम यहाँ पे बात करते हैं और यहाँ पे एक, ठीक है, पहले बात करते हैं, ठीक है। <clears throat> देखो सबसे थिंग फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे सपोर्ट है, ठीक है। सपोर्ट के नीचे क्लोजिंग दे दिया, सपोर्ट के नीचे ओपन हुआ, प्राइस यहाँ से ओपन हुआ, यहाँ से ओपन हुआ और मार्केट जो है गिरा, नीचे गिरा और उसके बाद साइडवेज साइडवेज हो गया। इसके बाद थोड़ा रेंज बाउंड हुआ, तो मैं वेट कर रहा था कि क्या बिहेव करता है मार्केट। यहाँ पे गया, एक अप मूव क्रिएट किया, ठीक है। अब लोगों को क्या, बायर को क्या लगा कि ये यहाँ से सपोर्ट के ऊपर रिवर्स कर गया है और लोगों को लगा कि यहाँ से प्रॉफिट बुकिंग आएगी और ये मार्केट रिवर्स हो जाएगा। तो ऐसा सोच के लोगों ने जो है यहाँ पे इस कैंडल पे बाइंग की। जैसे ही मुझे दिखा ये फेल हो गया है और रेजिस्टेंस पे ये रेजिस्ट कर रहा है, तुरंत मैंने एंटर किया और मार्केट गिरा, यहाँ पे रिटेस्ट किया, फिर गिरा, फिर एक रिटेस्ट किया, फिर यहाँ जाके टारगेट हिट हुआ। अब बुक करने का रीज़न क्या था? एग्जैक्ट मैंने 120 पे बुक करने बोला था, एग्जैक्ट 120 पे बुक करने वाला था, 117 का 18 का लो लगा, 2 पॉइंट नीचे। तो रीज़न ये था, सिंपल एंड ईजी रीज़न ये था कि यहाँ पे जो ये डे का लो है जहाँ से इतने बड़े रिजेक्शन आ रहे थे, ठीक है, एग्जैक्ट अगर मैं वहीं से लाइन खींच दूँ एग्जैक्ट पिन पॉइंट, तो मार्केट वहाँ से रिवर्स खा गया। देखो 1:3.5 रिस्क रिवॉर्ड दिया और यहाँ से यूजुअली लोग क्या करते हैं, इसका बॉटम क्रॉस होने पे एंटर करते हैं, इसका बॉटम क्रॉस होने पे ब्रेकआउट समझ के एंटर करते हैं। बट प्रो ट्रेडर्स क्या करते हैं, रिटेल ट्रेडर्स टॉप पे ही सेल करते हैं, रेजिस्टेंस के टॉप पे ही सेल करते हैं। टॉप पे हमने सेल किया और बॉटम ब्रेकआउट के पहले, ब्रेकडाउन के पहले हमने इस ट्रेड से एग्जिट किया। और एग्जिट का टाइमिंग भी अगर मैं आपको दिखा दूँ, ठीक है, यहाँ पे 1:3 डन एंड डस्टेड ये डाला था मैंने 12:29, 12:29 को। अब अगर मैं 1 मिनट पे जाऊँ और 12:29 की कैंडल बताऊँ आपको, ठीक है, 12:29 की आपको कैंडल बता दूँ, ठीक है, ये 12:29 की कैंडल है, 123 के आसपास था। मैंने कहा एग्जिट, तुरंत एग्जिट, 1:3 हो चुका है, डन एंड डस्टेड, आप निकल जाओ। एक नेक्स्ट कैंडल 12:30 की यहाँ पे बनी, नेक्स्ट उसके बाद कंप्लीट वी शेप रिकवरी, उसके बाद देखो कंप्लीट यहाँ से वी शेप रिकवरी, पूरा अगर आप होल्ड करते तो पूरा आपका जो स्टॉप लॉस है ये जाके हिट हो जाता और उसके बाद मार्केट जो है रैली करता गया। तो इसका रीज़न क्या था, मैं इस ट्रेड मैं होल्ड भी करता, मैं बहुत देर तक ये ट्रेड होल्ड करता, लेकिन इसका नॉन ट्रेंड होने का रीज़न एक लौता रीज़न है रिलायंस और जो HDFC है वो, ठीक है। रिलायंस -5% पे चल रहा था, सॉरी -0.5% पे चल रहा था, लेकिन यहाँ पे मुझे इसका ब्रेकआउट आते हुए दिख गया, ठीक है। इसका जो ब्रेकआउट है यहाँ पे, ये जो ब्रेकआउट है ये कितने बजे आया, 12:45 को। यहाँ पे इस कैंडल के आसपास मुझे समझ गया था कि जो रिलायंस है वो ब्रेकआउट देगा। ब्रेकआउट क्या, इस ब्रेकआउट के पहले ही मैंने इस सपोर्ट पर देख लिया था। अगर इस सपोर्ट पे main and only reason Nifty जो ट्रेंड किया है ये सपोर्ट है, ठीक है, ये मेजर सपोर्ट है। अब डेली टाइम फ्रेम पर लेकर चलता हूँ आपको। डेली टाइम फ्रेम पर देखो यहाँ पे ये मेजर सपोर्ट, यहाँ से बहुत पावरफुल यहाँ से जो प्लेयर्स है इसको उठा रहे, सेकेंड टाइम उठा है, अब थर्ड टाइम यहीं से कंसोलिडेट करके मार्केट जो है ऊपर उठा है। मैंने जब रिलायंस का चार्ट देखा मुझे समझ गया कि मार्केट जो है यहाँ से यहाँ से रैली कर सकता है। यहाँ पे अगेन मैंने जब HDFC का देखा तो यहाँ पे W pattern बन रहा था, तो मुझे जो है देखो ये भी ऑलमोस्ट 12:30 11, देखो यहाँ जो HDFC है वो बिल्डअप चल रहा था, ठीक है। तो मुझे यहाँ दिखा ये W pattern है और सारा इंडिकेट कर रहा था कि मार्केट यहाँ से थोड़ा रिवर्स खा सकता है, इसलिए जो है मैंने तुरंत आपको 12:29 को बोला 1:3 डन एंड डस्टेड, और मैंने एक्सप्लेन भी किया, ठीक है। तो ये रीज़न है। तो आपको जब भी आप ट्रेड लेते हो तो आपको 10 चीज़ें देखनी, 10 चीज़ें नहीं बोलता हूँ, लॉजिकली देखो। आज मैंने nifty ट्रेड किया, nifty ट्रेड क्यों किया, nifty अभी भी वीक चल रहा है, banknifty 1% रैली किया, nifty माइनस में चल रहा है अभी भी, तो nifty वीक है तो शॉर्ट जब करेंगे हम nifty को करेंगे। सेलिंग पहले से ही पता है मार्केट ओवर स्ट्रेच्ड हो गया, सेलिंग का माइंडसेट है, और वीक क्या है nifty, तो हमने nifty को सेल किया। सेकेंड चीज़ यहाँ पे अब nifty को शॉर्ट कर रहे हो तो इंपॉर्टेंट चीज़ें क्या देखनी है आपको, रिलायंस देखना है, HDFC pair देखना है जिसका सबसे ज़्यादा वेटेज है। वो दिखा रहा था कि वो बुलिश होते जा रहे हैं, रिलायंस सपोर्ट पे है, रिलायंस रैली की तरफ बढ़ रहा है, banknifty जो HDFC pairs है वो सपोर्ट पे है, वो रैली की तरफ बढ़ रहा है, वो ब्रेकआउट की तरफ बढ़ रहा है। तो यहाँ पे मुझे पता चला कि अगर ये पॉजिटिव हो रहे तो भले ही nifty चार्ट पे निगेटिव दिखा रहा हो तो बड़ा रिवर्सल आ सकता है, इसलिए तुरंत मैंने इस ट्रेड से एग्जिट किया और exact bottom top to bottom में प्रॉफिट मिला। हमारा जो व्यू है उस पर हमें प्रॉफिट मिला। हमने भले ही ये मिस मूव कर दिया हो, ठीक है, ये जो रैली है वो मिस कर दिया हो, लेकिन हमें जो जितना हमने प्रेडिक्ट किया 1:3.5 वो मिला। अगर हमारे डायरेक्शन में मार्केट चलता तो हमें बहुत बड़ी रैली, बहुत बड़ा प्रॉफिट मिलता। कोई नहीं, हमने हमारा व्यू का जो ट्रेड है वो लिया, उसका प्रॉफिट हुआ और हमने टाइम पे एग्जिट किया। So that was my trade and hope आपको इससे बहुत सारी लर्निंग अंडरस्टैंडिंग मिली होगी। Thank you for watching, मिलते हैं कल न्यू वीडियो के साथ।